Hi friends, welcome back to my channel Rupsa recipe. जब भी आपको बिरयानी खाने को दिल करे, बाहर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, घर पे ही आप इंस्टेंट चिकन दम बिरयानी बनाकर खा सकती है, वो भी बहुत ही सिंपल तरीके से। और इस बिरयानी की टेस्ट बिल्कुल लाजवाब बनती है। रेसिपी अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने पाँच बड़े चम्मच सरसों का तेल डाल दिया है। तेल गर्म होते ही इसमें प्याज डाल देंगे। तीन मीडियम साइज़ की प्याज को लंबा करके काट लिया है। अब हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब हम थोड़े से प्याज निकाल के रख देंगे। इस फ्राई किया हुआ प्याज को बाद में यूज़ करेंगे। अब हम इस तेल में चिकन डाल देंगे। हमने यहाँ पे आधा किलो चिकन लिया है। चिकन को हमने अच्छे से धो लिया है। चिकन को मैरिनेट करके नहीं रखेंगे, इसे डायरेक्टली पकाएंगे। इसे इस तरह से थोड़ी सी चला लेंगे ताकि इसकी जो स्मेल है वो दूर हो जाए। अब हम इसमें दो तेज़पत्ता डाल देंगे। फिर डाल देंगे यहाँ पे डेढ़ चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर को चिकन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे फ्लेम को बिल्कुल हाई रखेंगे और हाई फ्लेम में ही इसे इस तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स होते ही अब हम इसमें डाल देंगे मसाला। इसमें डाला है एक चम्मच जीरा पाउडर। फिर इसमें ऐड करेंगे डेढ़ चम्मच लहसुन का पेस्ट, डेढ़ चम्मच अदरक का पेस्ट, एक चम्मच लाल हरी मिर्च का पेस्ट ऐड कर देंगे और एक चम्मच डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे इस तरह से हाई फ्लेम में चलाते रहेंगे ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। अब हम इसमें डाल देंगे एक आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर, दो चम्मच बिरयानी मसाला। इन मसालों को भी चिकन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे फ्राई करते रहेंगे। यहाँ पे फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे। इसमें थोड़ा सा गुनगुना सा गर्म पानी डाल देंगे, इससे मसाला जलेगी नहीं। फिर इसे इस तरह से चलाते रहेंगे। मसाले को अच्छे से फ्राई करने के बाद अब हम इसमें दो बड़े चम्मच दही डाल देंगे। दही को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दही डालते समय एक बात का ध्यान रखिएगा, यहाँ पे फ्लेम बिल्कुल लो रखिएगा, वरना दही फट सकता है। तो हमने यहाँ पे दही को चिकन में बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है और देखिए दही हमारा फटा भी नहीं। इसके बाद हम इसमें नमक ऐड कर देंगे। तो हमने यहाँ पे डेढ़ चम्मच नमक डाल देंगे, आप अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। नमक को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे फ्लेम को बिल्कुल मीडियम कर देंगे और इसे एक मिनट तक इस तरह से लगातार चलाते रहेंगे। चिकन को हमने बहुत ही अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब अब हम इस चिकन में थोड़ा सा शिमला मिर्च काट के डाल देंगे। फिर इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ की टमाटर। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। शिमला मिर्च डालने से इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आती है।
टमाटर और शिमला मिर्च देखिए बहुत ही सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम इसमें कुछ हरा धनिया डाल देंगे। चिकन को हमने अस्सी परसेंट तक कुक कर लिया है। चिकन बिल्कुल तैयार है। अब हम चलते हैं दूसरे स्टेप में। तो एक हंडी में हमने पानी ले लिया है। पानी उबाल आ चुकी है। अब हम इसमें डाल देंगे दो तेज़पत्ता, चार लौंग, तीन इलायची और एक इंच की दो दालचीनी। फिर इसमें डाल देंगे दो चम्मच नमक। नमक ज़्यादा डालिएगा। फिर इसमें डाल देंगे आधी चम्मच नींबू का रस। फिर इसमें एक चम्मच सरसों का तेल डाल देंगे। अब हम इसमें धो धुली हुई basmoti rice डाल देंगे। हमने यहाँ पे आधा किलो basmoti rice लिया है। इसे थोड़ा सा चला लेंगे और इसे पंद्रह मिनट बॉईल होने देंगे। पंद्रह मिनट के बाद देखेंगे चावल हमारा पका है कि नहीं। तो देखिए चावल टूट रहा है, इसका मतलब चावल अस्सी परसेंट तक पक गई है। चावल को हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे, इसे पानी से निकाल लिया है। अब हम एक हंडी में थोड़ा सा घी लगा देंगे, इससे जो चावल है वो चिपकेगा नहीं। घी को हमने बहुत ही अच्छे से लगा लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे चिकन। चिकन को हमने यहाँ पे दो हिस्से में डालेंगे। चिकन को ग्रेवी के साथ बहुत ही अच्छे से फैला देंगे। फर्स्ट लेयर में ग्रेवी को ज़्यादा डालेंगे क्योंकि आँच तले में ज़्यादा लगती है, इससे चिकन जलेगी नहीं। तो हमने अच्छे से चिकन को रख दिया है। अब हम इसमें चावल ऐड कर देंगे। चावल को भी हम दो लेयर में डालेंगे। पहले आधा डालेंगे, बाद में हम बाकी की चावल को डाल देंगे। चिकन को राइस से बहुत ही अच्छे तरह से कवर कर देंगे। इसे अच्छे से चारों तरफ फैला देंगे। अब हम इस राइस के ऊपर फिर से बाकी की चिकन को ऐड कर देंगे। अब हम चिकन से राइस को अच्छे से कवर कर देंगे। चारों तरफ अच्छे से फैलाने के बाद इसके ऊपर बाकी की चावल ऐड कर देंगे। सारे चावल को डालने के बाद अब हम इसे चारों तरफ अच्छे से फैला देंगे। इसके ऊपर डाल देंगे कुछ धनिया पत्ता और कुछ पुदीने का पत्ता। अब हम इसमें तीन से चार कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। इसके ऊपर डाल देंगे फ्राई किया हुआ प्याज। अब हम इसमें ऐड कर देंगे केसर वाला दूध। इससे कलर बहुत ही अच्छा आती है, आपको कोई कलर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और टेस्ट भी बढ़िया आती है। इसके ऊपर कुछ नारियल डाल देंगे। मेरे पास फ्रेश नारियल था, इसे डाल दिया है। आपके पास अगर है तो आप डालिएगा, वरना स्किप कर दीजिएगा।
स्टीम के लिए एक कप चावल के पानी डाल देंगे, इससे बिरयानी जलेगी नहीं। इसे कवर कर देंगे और इसके ऊपर थोड़ा सा आटा लगा देंगे ताकि इसकी जो स्टीम है वो बाहर ना निकले। अब हम इसे बीस मिनट लो फ्लेम में दम होने देंगे। बीस मिनट के बाद देखिए बिरयानी बिल्कुल तैयार है। इसे खोल के देख लेते हैं। इस बिरयानी से बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है और इसकी लुक्स देखिए कितनी बढ़िया है। तो फ्रेंड्स, जब भी आपको बिरयानी खाने को दिल करे इस तरह से बना के ज़रूर खाइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.